तो नॉन कॉलेज वाले स्टूडेंट का पेपर है और सेमेस्टर तीन, ठीक है ना, सेमेस्टर तीन नॉन कॉलेज वाले का पेपर है। कोशिश करेंगे कि आपको विजुअल हो, क्योंकि जैसा मेरे पास पेपर आया वही मैं दिखा रहा हूं आपको। ये देखिए, ठीक है। अब सबसे पहले सेमेस्टर पांच का पहले पेपर है और सेमेस्टर तीन sol वाले बच्चों का बच गया है सिर्फ, और मेरे ख्याल रेगुलर वालों का भी सेमेस्टर पांच का बचा हुआ है। नहीं, पांच का तो हो चुका है। कुछ बच्चों का जिनका भी बचा है, एक है तेईस को पेपर, एक है सत्ताईस को पेपर, छब्बीस है कब है, पच्चीस, हाँ पच्चीस और तेईस, तो वो भी देख लोगे। तो एक बार फटाफट से आप देखते जाइए। पहला क्वेश्चन देखिए, आप थ्योरी को देखेंगे ना, आप सब इतने टाइम से आ ही रहे हो, बैठे भी हो, तो प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन मैंने बताया था या नहीं बताया था? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन का थ्योरी अब देखोगे ना पीछे अभी तक पता है कितने पेपर मैं दिखा चुका हूं आप लोगों को, I think चार या पांच देख चुके हैं हम पेपर, ठीक है। पांचवा पेपर ये है, चार देख चुके हैं, और ये कम से कम तीन पेपर या चार पेपर में प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन आ चुका है, थ्योरी का क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये था। इसके बी पार्ट में आपका क्या था सर, सिंपल सा पांच नंबर का और चार नंबर का जो क्वेश्चंस बने हैं, कुछ उनका जो भी पैटर्न था, यहाँ नंबर गिवन है, हो सकता है ज्यादा कम, नॉन कॉलेज का पेपर है, वो अपने हिसाब से क्राइटेरिया सेट कर रहे हैं। ये आ गया आपका टीवीएम का। सर टीवीएम में भी क्या आया क्वेश्चन में देखिए कि इन्वेस्टर डिपॉजिट दो लाख रुपए in bank account, interest credit दस percent per annum, how much amount withdraw annually पंद्रह साल के लिए, एनुअली यानी एन्युटी वाला आ गया कि हम कितना विड्रॉ करेंगे। तो आपका जो भी एन्युटी वाला काम था वो करना था, बहुत सिंपल, पांच नंबर और चार नंबर, नौ नंबर में कोई भी ऐसा नहीं था कि नहीं करोगे। यानी क्वेश्चन हालांकि पहले पंद्रह और अठारह के देखे गए, आप नंबर पे बिल्कुल भी मत जाइएगा, आप क्वेश्चन देखिए आपको आता है या नहीं आता। अगला है फिर से आ गया कि प्रेजेंट वैल्यू क्या है, थ्योरी आ गया इसी के और में, और फिर अगेन एक क्वेश्चन आ गया टीवीएम। तो भैया अभी तक दो पेपर में टीवीएम आ चुका है और टीवीएम के जो क्वेश्चंस कर रहे थे उसी पैटर्न पे सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि एक्स्ट्रा आएंगे। कहता है what is the IRR NPV questions, hopefully आपको दिख रहा होगा। दूसरे क्वेश्चन में पहले बोला गया कि what is the possible IRR and NPV method to the result different making investment possible which are to be the refer which situation. पहली बात, जिनके पास पेपर नहीं है, मैं एप्लीकेशन के ऊपर डाल रहा हूं पेपर, एप्लीकेशन में जाएंगे, फ्री स्टडी मटेरियल साइड पे थ्री डॉट पे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, मैं एप्लीकेशन पे डाल दूंगा, ठीक है, आप देख लीजिएगा, जिसको भी जैसा लगे वो एक बार पढ़ के देख सकते हैं। इसके बाद मशीन परचेज किया एक लाख रुपए का, मुझे टाइम मिला नहीं बुक से मैच करने की कि बुक का कौन सा क्वेश्चन है, लेकिन कुछ कुछ मुझे लगा कि बुक से क्वेश्चंस करे हुए हैं। ये था हमारा कैपिटल बजटिंग का, जो कि बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं था। क्वेश्चन क्या कहता है कि हमने दस लाख रुपए का एक बुक वैल्यू का मशीन था, जिसको कि हमने पांच साल पहले खरीदा था, और सॉरी खरीदा था, और नाउ उसकी जो बुक वैल्यू है that is चार लाख रुपए है। Useful life a new machine costing, और एक नई मशीन बीस लाख रुपए की खरीद ली है हमने। इसी के साथ साथ आगे देखते हैं क्या कहता है, बीस लाख की खरीद ली है और the available has the capacity that कुछ आपको दे रहा है सेविंग वेरिएबल, यानी वही हो गया कि एक पुरानी मशीनरी है और पुरानी मशीनरी के बेच करके हम एक न्यू मशीनरी खरीद रहे हैं जिससे कि हमारी कॉस्ट में सेविंग होने जा रहा है, और उस सेविंग के बिहाफ पे आपको बताना क्या क्या पॉइंट है वो देख लेते हैं। इसके बाद क्वेश्चन में कहता है कि जो 40% एप्लीकेबल बोथ रेवेन्यू और कुछ डिपॉजिट हो जाएगा फाइव ईयर में, सारी चीजें बताया। मशीन आपको लेना ही नहीं लेना तो सिंपल सी बात है, आपको एनपीवी निकालना था पूरे कैलकुलेशन के साथ। ठीक इसके और में अगेन क्वेश्चन आया कि पेबैक पीरियड क्या होता है। Payback period more method liquidate more than the देखो थ्योरी तो जो टेन ईयर के अंदर है ना एग्जैक्ट सेम सेम आ रहा है, वर्ड टू वर्ड चेंज नहीं हो रहा। अगर मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं लेता मैं, क्यों मैं दिखा देता आपको, ठीक है। इसके और वाला प्रैक्टिकल अभी तक जितने भी पेपर देखे हैं ना मैंने, और वाला क्वेश्चन ज्यादा आसान लगा है मुझे कंपेयर टू पहले वाला। कंपैरिजन है तो दोनों ही आसान। और वाले में क्या कहता है कि मैनेजमेंट कंपनी है, alternative the possible consideration project A के अंदर आपका बारह लाख रुपए है, प्रोजेक्ट बी का अठारह लाख, यानी आउटफ्लो दे दिया। इन दोनों से कैश फ्लो दे दिया। और क्या लोगे भैया, कैश फ्लो दे रहा है आपको, ना डेप्रीशिएशन ऐड करना ना लेस करना, सीधा क्या दे दिया इन्होंने, कैश फ्लो दोनों प्रोजेक्ट का दे दिया, कैपिटल रेट दे दिया टेन परसेंट, नेट प्रेजेंट वैल्यू निकालना है। अगर आपको कैश फ्लो पता चल जाए तो नेट प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकाल सकते, बहुत सिंपल है, निकाल लेंगे। और वो भी इक्वल, यानी आप पीबीएएफ करके जो जीटी वाला पॉइंट था उसको करके निकाल लेते हैं। पीआई निकालो, पीआई भी बड़े आसानी से निकल जाएगा। लेकिन हाँ पीआई के अंदर ध्यान देना है, यहाँ पे डेप्रीशिएशन एड बैक नहीं होता क्योंकि ये सिर्फ प्रॉफिट के ऊपर निकलता है। नहीं सॉरी, वो तो एआर आ रहा है, पीआई भी आपका कैश इनफ्लो से निकलेगा। क्या होता है आपका, जो कि इनफ्लो डिवाइडेड बाय आउटफ्लो करके हम निकाल लेते हैं एक तरीके से। तो ये बारह नंबर का क्वेश्चन मेरा मानना है कि मुश्किल से मुश्किल आपको पंद्रह मिनट से भी कम लगने थे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको प्रोजेक्ट का दे दिया, डिटरमाइन प्रोजेक्ट, और कितने साल लाइफ बताइए इसके अंदर। लाइफ में देखना चाह रहा था outflow the two alternative machine under involve two project, कितने साल है, पांच साल है। तो मैं अगर अभी कैलकुलेटर पे करना चाहूँ ना तो लिटरली ये कैलकुलेटर पे हो जाएगा आपका। टेन परसेंट पांच साल का कैसे निकालोगे, one divided by one point one, एक साल, दो तीन चार पांच, जीटी करा इंटू में कितने साल है भाई, चार लाख। ये लो चार लाख आ गया, ये पंद्रह लाख का हो गया और प्रोजेक्ट का वैल्यू बारह लाख। लो पहला एनपीवी निकल गया इकतीस, कैलकुलेटर पे ही हो गया ये, इतना आसान था, सिंपल। अगर कोई बच्चा समझ नहीं पा रहा हो, क्योंकि बोलेंगे फिर सर आपको तो आता ही है, आपने इसलिए फटाफट बता दिया। देखो चार लाख है, इनटू में कर दोगे पीवीएएफ दस परसेंट पांच साल का करके कर दोगे, बस मल्टीप्लाई करोगे, माइनस कर दोगे आउटफ्लो, कुछ नहीं निकालना sir, tax benefit, inflow, gain when, इतनी सारी चीजें हमने सीखी हो, कुछ नहीं निकालना। तो पहले वाले क्वेश्चन से ज्यादा आसान है और ये बारह नंबर का एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है और छह नंबर का ये, तो टोटल अठारह नंबर का क्वेश्चन आपका बन जाता है अगेन। तो मेरे समझ से जिस बच्चे का नॉन कॉलेज का पेपर था दिया है उसने यही क्वेश्चन अटेम्प्ट करा होगा, I am sure, और बहुत अच्छे से आराम से नंबर मिल गए होंगे इसको। तो आप ना कई बार बहुत बच्चे कह रहे हैं कि सर लंबी छुट्टी हो जाने के बाद ना बच्चे बहुत बार प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिस करते करते एक बार को लगता है यार ये ना आ जाए, ये ना आ जाए, उसके पेपर में आ गया। पेपर आपका अगेन सिंपल ही रहेगा, पेपर ज़्यादा मुश्किल नहीं रहेगा, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी होनी बहुत ज़रूरी है। जो यूनिट आपको बताया गया है वो यूनिट आप अकॉर्डिंग टू सही करके जाएं। जैसे जैसे मैंने यूनिट बताया आप देखिएगा, अभी तक मैंने सिर्फ आपको मेजरली तीन चार पांच यूनिट बता रहा हूं, कर लो। अभी देखना तीन चार पांच यूनिट सभी में से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए सर, दो क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गया। तीसरा आ गया कि स्टार लिमिटेड <clears throat> आपका कैफे है, द सेम रिस्क क्लास है। अब सेम रिस्क क्लास से वैल्यू ऑफ फर्म मुझे याद आ गया। यहाँ पे देखो the levered firm, unlevered firm बहुत बार आया हुआ है। और मैं फिर से बताऊंगा जितने बच्चे ला-, लाइव हैं, जो टेन ईयर के अंदर कुछ क्वेश्चंस के आंसर में मिस्टेक्स है कॉस्ट ऑफ कैपिटल में, बच्चे बार-बार वही पूछ रहे हैं सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल समझ नहीं आ रहा, इसमें कुछ और है इसमें। तो टेन ईयर के आंसर पे रिलाई नहीं करना, जैसे आपको सिखाया गया है वैसे ही करना है। किसी बच्चे को डाउट आ रहा है तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल के डाउट लाइव सेक्शन में जाके देखो, मैंने उसमें क्लियर कर दिया था एकदम, ठीक है। तो सेम आपको कहता है कि डेप्ट कंपनी है, सेम कंपनी है, टेन परसेंट है और using the net income approach से करना है, नौ नंबर का। भाई अगर आप डाउट वैल्यू ऑफ फर्म का डाउट वाला सेक्शन देखोगे तो क्वेश्चंस मैंने कराया हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बी पार्ट आ गया आपका, और ये कितने नंबर का आया, नौ नंबर का। अगेन क्या पूछा गया, weighted average cost of capital. Sir questions क्या है, इक्विटी दे दिया, प्रेफरेंस दे दिया, मार्केट वैल्यू। तो मेरे हिसाब से आ, ये एकदम बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन मानूंगा, क्योंकि आपको सब कुछ एकदम सिंपल दे दिया, कंपनी का दे दिया current market price, dividend will, dividend पच्चीस विल यानी डी वन दे दिया, सात रुपए ग्रोथ दे दिया, तीस परसेंट टैक्स रेट दे दिया, और क्या चाहिए आपको। आप के ई निकाल लोगे, केडी निकाल लोगे, और केपी में कोई बदलाव होगा नहीं, मल्टीप्लाई करके जो सिग्मा एफ एक्स और वो वाला बताया था वो सॉल्व करोगे, हो जाएगा। तो कोई मेरे हिसाब से मतलब कि पेपर में ऐसा नहीं कुछ ट्रिकी पॉइंट डाल दिया और एक कैसे करें, होता है ना कुछ एक पॉइंट डाल देते हैं, सीधा सीधा बोला लो भाई कर लो, तुम्हें पता है ये।
तो जिस बच्चे ने कॉस्ट ऑफ कैपिटल की मेरी पहली तीन क्लास भी देख के गया होगा ना, इसमें पहले तीन क्लास की बात कर रहा हूँ जिसमें मैंने डब्ल्यू ई सी सी सिखाया था निकालना, वो भी करके आ जाएगा ये। क्योंकि पहले दो क्लास में मैं क्या सिखा रहा हूँ, केडी कैसे निकाले, केपी कैसे निकाले, केई कैसे निकाले, ये सारी चीजें सिखा रहा हूँ। लेकिन बाकी के दो क्लास में, और मजे की बात देखो यहाँ पे ये रिडीमेबल डिबेंचर भी नहीं है, डिबेंचर भी नहीं दिया रिडीमेबल। रिडीमेबल में तो फॉर्मूला बच्चा घबरा जाता है कि ये रिडीमेबल है, सिंपल डिबेंचर वन माइनस बस टी करना है, खत्म, आंसर आ गया कि मैं अगर देखूँ ना तो तीस परसेंट और दस परसेंट लो सात परसेंट निकल गया केडी, देख के ही बता देंगे। तो इतना ऐसा कुछ नहीं था। इसके बाद है क्या, एक थ्योरी का पॉइंट दे दिया, why must finance manager keep in the mind degree of financial leverage, evaluate the various financial plan, बहुत सारे होते हैं द फाइनेंशियल लीवरेज। तो यहाँ पे आपको operating leverage, financial leverage, combined leverage जो वेरियस है उसको बस एक्सप्लेन करना था, फॉर्मूला लिख के दिखाना था, उस फॉर्मूले को एक्सप्लेन करना था। तो मैंने पहले ही कहा कि आपके कम से कम छह तीस नंबर की जो थ्योरी आपकी आएंगे ही आएंगे पेपर में, ठीक है। अब आ जाइए इसके और में क्या है, और में देखो ट्रेडिशनल अप्रोच और net income approach, capital structure same ten year का आ गया। इसके बाद बी पार्ट क्या आ गया इसका देखो, मैं अभी तो तीसरे क्वेश्चन पे हूं। बी पार्ट में आपको ए लिमिटेड, बी लिमिटेड और calculate different type of leverage, also the comment there the risk. तो भैया लीवरेज निकालना है। अब मजे की बात तो देखो, मैंने तो लीवरेज निकालना सिखाया था कि आपको ये सब निकालना आना चाहिए, सब निकाल के दे रहा है, आप यहीं पे लीवरेज बता सकते हो। बताओ ऑपरेटिंग लीवरेज क्या होगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय, निकल गया ऑपरेटिंग, सेम इसका निकाल दोगे। फाइनेंसिंग में क्या करोगे सर, ईबीआईटी, ये क्या होगा फाइनेंसिंग में क्या हो जाएगा, EBIT profit before tax EBT निकल गया। कंबाइन में क्या करोगे, दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे, निकल गया ना लीवरेज। तो क्या आपको ये क्वेश्चंस कहीं से भी, कहीं दूर दूर से भी मुश्किल नहीं लगेगा। मैं तो मानूंगा जो सबसे अब तक का आसान पेपर मैंने जो देखा है, आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, तो मुझे ये वाला पेपर प्रोग्राम का है, सेमेस्टर तीन का आसान लगा है मुझे। बाकी देखो, अब देखो इसका सी पार्ट क्या आ गया सर, सी पार्ट में देखो फिर से डब्ल्यू ए सी सी का क्वेश्चन नौ नंबर में, यानी इन्होंने नौ नंबर नंबर का, तो अब अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे यूनिट नंबर थ्री है, अठारह नंबर यूनिट नंबर थ्री से आ गए। जो मैं हर बार बोलता हूं आप काउंट करना, यूनिट नंबर थ्री से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, अठारह नंबर के पूछे जा चुके हैं। अगर थ्री कर लिया आपने, टू तो है ही भाई के अठारह का आएगा, फिक्स है कैपिटल बस्टिंग। और जो बच्चे ऑफलाइन में अगर आपने शुरू से ली है ध्यान से क्लास तो वो भी कर लोगे आप, कोई दिक्कत ही नहीं होगा, चाहे जो बच्चे शुरू से पढ़ रहे हैं। अब चौथा क्वेश्चन देख लो, मैं क्लास में टेस्ट ले लिया भाई इसका, इस क्वेश्चन का क्लास में मैंने टेस्ट ले रखा है, value of firm, M M approach, when dividend paid not paid कर रखा है, बारह नंबर का क्वेश्चन।
छह नंबर का what do you mean by the stability of the dividend, पूरा क्वेश्चंस कराया है मैंने आधे घंटे इसको थ्योरी को। डिविडेंड वाले चैप्टर में जाएँगे तो स्टेबिलिटी ऑफ द डिविडेंड के ऊपर पूरा वर्किंग कैपिटल का तो पूरा डिटेल में थ्योरी कराया है, तो ये तो बच्चा कर ही लेगा बारह और छह अठारह। मैंने तीन और चार और पाँच यूनिट बोला है, तो ये कौन से यूनिट से आ गया क्वेश्चन, यूनिट नंबर चार से आ गया, डिविडेंड वाले से, अठारह नंबर कर लेगा। चलो ये बोलते हो कि नहीं होता, गॉर्डन वाला है और गॉर्डन वाले क्वेश्चंस आ गए यहाँ पे एमएम, और ये भी देखो ये भी एमएम अप्रोच का ही आ गया छह नंबर का, तो छह नंबर का ये, छह नंबर का ये, और बी पार्ट इसका आ गया। एक मिनट देखो है कैसे, चौथे का ए पार्ट है ये आ गया, बी पार्ट के अंदर I don't know दस के बाद ग्यारह है बी पार्ट, हाँ बी पार्ट दे दिया, तो भाई छह और अच्छा ये बारह नंबर का, मैं छह का सोचा, अठारह नंबर का ये दे दिया। और यहाँ भी देखो मैं नहीं समझता कि इन दोनों क्वेश्चन में कोई चेंजेस है, सेम ही है, बस अमाउंट बदलने का फेर है, थोड़ा बहुत बदल दिया। हमने ढेरों क्वेश्चंस किए हुए हैं। तो देखो जो बच्चा यूनिट तीन और चार और पांच करके गया होगा तो मैं समझता हूं, और आधी आधी क्लास भी देख के गया है, तो मैं समझता हूं कि उसके छत्तीस नंबर तो रुक नहीं सकते इसमें। हाँ थ्योरी में भले कट जाए, प्रैक्टिकल में तो नहीं रुकेंगे उसके, ठीक है। अब आ जाते हैं सर तीस, अभी हमने चौथा क्वेश्चन कर लिया है, आ, कौन सा क्वेश्चन कर लिया भाई, पांचवे पे आ जाते हैं। देखो पहला क्वेश्चन थ्योरी दे दिया, लेकिन हाँ उसका क्या वेटेज था, टीवीएम। दूसरा क्वेश्चन किससे आ गया, कैपिटल बजटिंग। तीसरा आ गया यूनिट थ्री, चौथा। पांचवा क्वेश्चन देखो, ये देखो वर्किंग कैपिटल, बारह नंबर का क्वेश्चन वर्किंग कैपिटल। अब मुझे बताओ अभी तक के जितने भी वर्किंग कैपिटल देखे मुझे उसमें से सबसे आसान इसका लगा वर्किंग कैपिटल। क्या कहता है क्वेश्चन में, कंपनी है, एनुअल सेल्स दे दिया और सब कुछ है किसमें दे रहा है, पंद्रह दिन की बात कर रहा है, वो डेज में और मंथ में चल रहा है, तो एनुअल सेल्स को बारह से डिवाइड करके मंथली बना लोगे, और हर किसी का दे रखा है मटेरियल दो महीने, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, वर्क इन प्रोग्रेस पंद्रह दिन तो वन बाई टू कर देंगे वर्क इन प्रोग्रेस का, फिनिश गुड्स एक महीने तो एक से मल्टीप्लाई करके वही आना है। बस ये ध्यान रखना है कि फिनिश गुड्स के अंदर हमें कॉस्ट लेना है, यहाँ पे कॉस्ट में क्या क्या आ जाएगा आपका, cost of production, raw material purchase दे रखा है, ओपनिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक, उसको एडजस्टमेंट करके बस आपको यहाँ पे लिखना है। और इसका बी पार्ट है, ए पार्ट क्या था सर इसका, आप देखिए ए पार्ट में क्या था, discuss the consequence of the length of the shorting of the credit period by the firm, मतलब क्रेडिट पीरियड को कम कैसे किया जा सकता है उसके ऊपर डिस्कस करना था, लेंथ किस तरीके से शॉर्टिंग किया जा सकता है, ठीक है ना। आ जाइए, थ्योरी में ज्यादा फोकस नहीं करा। What do you mean by the working capital, discuss determine determinant of the working capital need of the firm. Working capital क्या होता है, इससे क्या समझते हैं और वर्किंग कैपिटल को क्यों निकाला जाता है ये बताइए। ये थ्योरी भी आसान है, बच्चा लिख देगा।
इसके बाद और क्या आ गया सर, कंपनी का प्रोजेक्ट है 300, वेरिएबल कॉस्ट, 2 मंथ का पॉलिसी है, एस्टिमेट सेल्स है, रिसीवेबल है। पहली क्लास, दो, दो क्लास देख लो क्रेडिट पॉलिसी का। तो मैं आपका भी पेपर मान के चलो, जो बाकी के 2 चैप्टर मैंने छुड़वाए हैं, अगर आप 3 यूनिट कर लेते हो तो, और पहली यूनिट थ्योरी है तो फिर भी आप 50% से अबव के क्वेश्चंस कर पा रहे हो। यानी जिन बच्चों का अभी पेपर है, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर बहुत डर लग रहा है, कैसे करें नहीं करें, कॉस्ट अकाउंटिंग की क्लास कब से है? अरे कॉस्ट अकाउंटिंग की क्लास अभी बस 27 तारीख से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है ना, अभी बस स्टार्ट करने जा रहे हैं, अभी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब देखो मैं इतनी बार बता चुका हूँ ना एफएम, मेरे हिसाब से आपने इतने पेपर देख लिए तो आप 5 पेपर देख चुके हो टोटल, 5 पेपर जो अभी रिसेंट हुए हैं, इसमें if but का तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है। सेमेस्टर 3 वालों ने प्रोग्राम वाले बच्चे तो अपने प्रोग्राम के दो-दो पेपर देख रखे हैं, रेगुलर के भी देख लिए और एनसी वेब के भी देख लिए और ऑनर्स के भी देख लिए आपने पेपर। तो पेपर का पैटर्न ऐसा नहीं आ रहा कि आप नहीं कर पाओगे, लेकिन अभी भी जो बच्चा जैसे कि मान के चलो अभी 23 को पेपर है, आज 19 तारीख है ना, 20 21 22, एक 22 को भी पेपर है, 23 को तो तैयारी कर रहे होंगे, और आप लोगों का कुछ बच्चों का 26 को पेपर है, तो भैया टाइम है 5 दिन। तो मैं, कुछ बच्चे बोलते हैं सर आप कुछ ना स्टडी प्लान बता दो कि इन 5 दिनों को कैसे यूटिलाइज करें, तो मैं सबको एक ही बात बोल रहा हूँ और वही पेपर आ रहा है, मैं उसको बदल नहीं सकता। यूनिट नंबर पहले आप कर लीजिए सर 3, 3 में क्या करिए, और एक मजे की बात बता दूँ, जो लास्ट पेपर दिखाया था ना उसमें लीवरेज क्वेश्चन ही नहीं आया था लीवरेज का, ठीक है ना। तो अब बच्चा कहेगा सर आप तो लीवरेज लीवरेज कर रहे थे, लीवरेज तो आया नहीं। भैया लीवरेज आएगा पेपर में, हो सकता है ना भी आए, उसके जगह पे उससे आसान क्वेश्चन आ जाएगा, ईपीएस वाला आ जाएगा, इंडिफरेंस पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें यूनिट में ना कुछ बच्चे ये भी करते हैं, मैंने चूजी बच्चे देखे हैं कुछ, सर यूनिट 1 3 के अंदर ना मैंने लीवरेज कर लिया, ईपीएस कर लिया, वैल्यू ऑफ फर्म छोड़ दिया, हो जाएगा क्या? नहीं होगा भाई। आप जब तक पूरे यूनिट को कवर नहीं करोगे तो आप श्योर नहीं हो सकते कि आपका इतने नंबर हो गया। तो यूनिट, इसके बाद दूसरा कौन सा है आपका ईपीएस, तीसरा कौन सा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, चौथा कौन सा है वैल्यू ऑफ, सर ये चैप्टर्स हैं। अगर आपके ये चैप्टर्स हैं, टाइम देखो जेन्युइनली पढ़ने का आप भी बोलोगे ना, फोल्डर में डला हुआ है मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, उसको करके जाइए, उसी में से पेपर भी आ रहा है। वो पैटर्न इस हिसाब से बनाया हुआ है कि आपके पूरा का पूरा सिलेबस रिवाइज हो जाए।
बाकी अभी शॉर्ट टाइम जिनके पास है, अगर आपने कॉन्सेप्ट कर लिए, फॉर्मूले की शीट भी दी मैंने, और मैंने तो ये भी देखा पता नहीं कोई दूसरे चैनल पे फॉर्मूला कोई ना कोई यूज कर रहा था हमारे वाला फॉर्मूला, तो फॉर्मूले वैसे आपके ग्रुप वगैरह में भी आ ही जाते होंगे शीट के भाई फॉर्मूले, तो फॉर्मूले की शीट भी दे दी है मैंने। तो आपने क्या करना है, देखिए हर किसी के ना एक एक फिक्स कर लीजिए कि चार क्वेश्चन तो पूरा लिख के करेंगे हम, चार क्वेश्चन लिख के करेंगे, बाकी कैलकुलेटर पे ऑडिट कर लीजिए, कम समय है जिनके पास, तो चार क्वेश्चंस आपने इसके लिख के कर लिए। हाँ, टेन ईयर के अंदर आंसर करने का मेथड्स अलग हो सकता है, मैंने जैसा वीडियो में कराया हुआ है आप उसको फॉलो करिए, हमेशा एक्यूरेट जाएगा वो, ठीक है। चार क्वेश्चंस इसके कर लिए प्रैक्टिस, लेकिन कुछ बच्चों के माइंड में पता है क्या रहता है, यार ये आ गया तो, अब देखो दो चैप्टर मैंने छुड़वा रखा है, मतलब करवा रखा है, लेकिन मैंने बोला लेस फोकस करना, कौन कौन सा, कैश बजट और कौन कौन सा ईओक्यू। तो कुछ बच्चे उस चैप्टर को लेके परेशान होंगे, सर कैश बजट छोड़ दिया, ईओक्यू छोड़ दिया, यानी इन्वेंट्री वाला चैप्टर छोड़ दिया, इसमें से आएगा ही नहीं आएगा, सर इसका बता दो पहले, मैंने सब कुछ कर लिया। तो नहीं, आप सिंपल वे में चलिए, आपका पेपर अच्छे से अटेम्प्ट होगा। कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी होनी चाहिए, पेपर आप करके जरूर आना है, छोड़ना नहीं है क्वेश्चन कोई भी। ये चार क्वेश्चंस कर लिए, इसके आपने चार क्वेश्चंस कर लिए, हाँ इसके थोड़े ज्यादा कर लो, दस क्वेश्चन। दस क्वेश्चन कैसे हो गए, दो क्वेश्चन आपके केई वाले, दो क्वेश्चन आपके केडी वाले, दो क्वेश्चन आपके केपी वाले, तो छह तो ये हो गए। चार में से आप कर लो W A C C market value और बुक वैल्यू, तो इस तरीके से पूरा चैप्टर हो जाएगा। इस वैल्यू ऑफ फर्म के अंदर आपको कम से कम छह से आठ क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। एक कर लिया एन एन आई का, फिर कर लिया आपने एनओआई का, फिर ट्रेडिशनल का, तो चार से छह क्वेश्चन। और इस बार का मैं एक्सपेक्टेड बताऊं जो पे, पेपर तेईस तारीख को है, मुझे लगता है वैल्यू ऑफ फर्म में एमएम आने वाला है, जिसके अंदर हम शिफ्टिंग करते थे, शिफ्टिंग डिविडेंड पॉलिसी को जो शिफ्ट करते थे कि अगर हमने टेन परसेंट आर्बिट्रेज प्रोसेस से, तो वो क्वेश्चन आ सकता है इसके अंदर। और ईपीएस में से आपका आ सकता है इंडिफरेंस पॉइंट, इंडिफरेंस पॉइंट जो मैं बता रहा हूं कि एक्सपेक्टेड है, ऐसा मत समझना ये करके गए बाकी छोड़ दिया। कॉस्ट ऑफ कैपिटल तो आएगा ही आएगा भाई, ठीक है। लीवरेज में से भी क्वेश्चंस और में तो मिलेगा ही मिलेगा, तो एक्सपेक्टेड बता रहा हूं इसमें से। तो सर अगर इतने क्वेश्चंस कर लेते हो, चार चार आठ दस अठारह और आठ कितने हो गए आपके, अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीस क्वेश्चन कर लेते हो, तो मान के चलना आपका ये चैप्टर पक्का हो गया। अब करने का मतलब नहीं आपने चार क्वेश्चन की वीडियो देख ली और भाई चैप्टर पक्का हो गया, चार क्वेश्चन की वीडियो देख ली पक्का हो गया, कभी भी ऐसे पक्का नहीं होगा। आपने हैंड रिटर्न करना है। अगर आपने हाथ से नहीं किया ना तो आप ये मान के चलिए कि आप पेपर में लिख नहीं पाएंगे, भले ही आपने पूरा का पूरा सिलेबस वीडियो देख के कंप्लीट कर लिया है, लेकिन आप यकीन करिएगा आप लिख नहीं पाएंगे पेपर में। आपको बस रहेगा यार कुछ तो करा था सर ने, कुछ फॉर्मूला तो लिखा था, टेबल ऐसे बनाया था। इनफैक्ट लिटरली अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो आप भूल जाओगे कि लीवरेज किस फॉर्मेट में किया था आपने, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस होता है तो क्या आता है ये भूल जाओगे, कंट्रीब्यूशन आता है ये भी भूल जाओगे अगर आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो, सिंपल सी बात है। इसके बाद सर यूनिट नंबर फोर, अब आप कहोगे सर यूनिट नंबर फोर में एक ही चैप्टर तो है डिविडेंड, तो कुछ बच्चे पता है मेरे से क्या पूछते हैं, सर एक ही चैप्टर डिविडेंड है तो पहले यूनिट फोर कर ले। नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे के यूज हो रहा है, के आर यूज हो रहा है, डी वन यूज हो रहा है, यहाँ पे इस वाले में कितने फॉर्मूले यूज हो रहे हैं। इनको करने के बाद आपको समझ हो जाती है के ई क्या है, के ओ क्या है, के डी क्या है, या फिर डी वन क्या है, डी जीरो क्या है, ग्रोथ क्या है, मार्केट वैल्यू पी जीरो क्या है। इसको करने के बाद financial management का आपका फंडामेंटल चीजें समझ में आ जाती है। इसके बाद आपको डिविडेंड करना चाहिए, बड़ा आसान होगा। सर वर्किंग कैपिटल, इसके बाद यूनिट नंबर, आप भी वर्किंग कैपिटल करके जाइए सर। वर्किंग कैपिटल और रिसीवेबल मैनेजमेंट में हर बार चॉइस आ रहा है, जिसको रिसीवेबल मैनेजमेंट करना है पहली दो क्लास देखिए बस रिसीवेबल मैनेजमेंट की। वर्किंग कैपिटल की आप पहली तीन क्लास देख लीजिए बस, पाँच क्लासेस देखो, ये यूनिट फिनिश। थ्योरी मैंने पूरा डिटेल में करवाया है, यूनिट चार और यूनिट पांच के तो थ्योरी हमने डिटेल में करा हुआ है, वीडियो डला हुआ है उसके अंदर फोल्डर में, वो तो पूरा ही देख लीजिए। वर्किंग कैपिटल क्या है, वर्क परमानेंट वर्किंग कैपिटल क्या है, टेम्परेरी वर्किंग कैपिटल क्या है, motive of holding working capital, बहुत सारी चीजें मैंने कराया हुआ है, ठीक है। वो तो ये जब आप कर लेंगे ना तो आप सिंपल सी बात समझिए, अठारह नंबर का क्वेश्चन आ रहा है या पंद्रह का आ रहा है, तो जो भी आ रहा है तो अठारह इंटू में आपका कितने हो जाएंगे सर, तीन, चौवन नंबर। अगर नब्बे नंबर का पेपर आ जाएगा तो फिफ्टी फोर तो आप कर गए। पहला चैप्टर थ्योरी आएगा, पहला क्या आएगा हमारा, थ्योरी, यूनिट वन थ्योरी, और थ्योरी तो आपने करना ही करना है। यूनिट वन थ्योरी है, अगर इसमें से आपने दस ले लिए तो आपके चौसठ नंबर हो जाते हैं। चौसठ पास होने के लिए कितना चाहिए आपको, पास होने के लिए चाहिए नब्बे में से आपको फोर्टी परसेंट यानी छत्तीस नंबर चाहिए। तो देखो एफएम में पास होने वाला तो कोई बात ही नहीं है, पहली बात समझ लो आप, नंबर अच्छे लाने हैं आपको। कैपिटल बजटिंग का जिस बच्चे ने पूरा सिलेबस कर लिया तो अभी आप कैपिटल बजटिंग सीक्वेंस में करिए, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। जिस बच्चे ने अभी भैया ये और ये स्टार्ट करेंगे तो मैं बोलूंगा उन बच्चों के लिए कैपिटल बजटिंग जो रिवीजन वीडियो डाला हुआ है वो कर लीजिए। आज वाला पेपर जो हुआ था ना, इसके अंदर जिस बच्चे ने मेरा रिवीजन वीडियो करा होगा, कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन हो गया होगा उसका, ऐसा नहीं है कि रुक गया होगा। रिवीजन वीडियो में मैंने पीवीएफ यानी शॉर्टकट वाला बताया था कि जीटी करके करो फटाफट, और वो क्वेश्चन फंस गया बारह नंबर का। और जो ए पहले वाला पार्ट था उसके अंदर थोड़ा सा दिमाग था। तो जिन बच्चों के पास है टाइम वो करेंगे। देखो आपके पास अभी चार दिन, पांच दिन, हफ्ता दिन जो भी बचता है, आप, मैं मानता हूं कि जिस बच्चे ने पांच दिन ईमानदारी से तीन से चार घंटे पढ़ लिए उसका तो क्वेश्चन कोई भी नहीं छूटेगा एफएम में। जिन बच्चों ने ईमानदारी से नहीं किया फिर भी जैसे तैसे करके भी कर लेते हैं, यूनिट थ्री फोर फाइव पास हो जाएंगे। अब इसमें भी अगर आप पास नहीं हो पाए, इतने आपको कंफर्म इंफॉर्मेशन मिलने के बाद भी, एक तरीके से पेपर ही लीक है कि भैया ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन आना है, ये भी नहीं कर पाए तो, तो फिर अगली बार आपको मैं बता दूं पांचवा सेमेस्टर इतना आपका मुश्किल होने वाला है जिसकी कोई लिमिट नहीं है। आपका चौथे सेमेस्टर के अंदर भी बहुत सारे सब्जेक्ट कॉस्टिंग है, कॉस्टिंग आसान थोड़ी ना है कि आप एक बार में कर लोगे, उसके अंदर काफी सारे चैप्टर एड ऑन हो गए हैं, तो कॉस्टिंग का भी आपका दिक्कत है। हालाँकि मैंने वो बैचेस वगैरह अभी लॉन्च करने जा रहे हैं, लॉन्च कर देंगे, लेकिन पहले आपका फोकस इस पे होना चाहिए जिनका भी पेपर है। गुनगुन का है सर मेरा कॉस्ट ऑफ कैपिटल में 19 बता दीजिए। हाँ अब देखिए डाउट के लिए तरंग का है सर, एमपी से निकाले। देखिए कुछ बच्चों का पता है क्या डाउट है, इसको पहले एक बार पेपर डिस्कस करके आपको थोड़ा समझा दिया, कुछ बच्चों का क्या डाउट है बता।